ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं साल 2020 कैसा रहेगा आपका। मन में जिज्ञासा होती है कि 2020 का साल हमारे जीवन में कैसा रहेगा, अच्छा रहेगा, ख़राब रहेगा, कैसे डिसीजन मैं लूं इस साल और नहीं लूं, ये सारे सवाल के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से, जानते हैं सबसे पहले 2020 का साल कैसा होने वाला है ओवरऑल मार्केट के लिए, इकोनॉमी के लिए, भारतवर्ष के लिए, वर्ल्ड के लिए और इन पार्टिकुलर आपके लिए, यानी कि सबसे महत्वपूर्ण है आपके लिए। लॉजिक देखते हैं 2020, यानी कि 2020 के मैचेस जैसे होते हैं आजकल, वैसे देखने में खूबसूरत है। अब अगर हम 2020 की बात करते हैं तो सबसे पहले टोटल कीजिए, two plus zero plus two plus zero is equal to four आएगा। अब 4 का जो नंबर है दोस्तों वो किसका नंबर है? राहु का नंबर है। अब राहु जो है बेसिकली पहले इसके कैरेक्टर को समझते हैं हम सभी कि राहु है क्या। जब राहु की बात करते हैं तो उसके पास सर है, धड़ नहीं है। स्ट्रगलिंग प्लेनेट है, ये आप सभी जानते हैं। क्यों? क्योंकि बॉडी कंप्लीट नहीं है, ये देर से, और 4 नंबर क्रॉल करता है, ये आप सभी को पता है, पर देता क्या है ये? 4 नंबर राहु का है तो उसके पास हेड है, यानी कि हमारे पास बुद्धि है, हमारा दिमाग है। दिमाग ऐसे लोगों का बहुत तेज होता है, आपने देखा होगा जिनका नंबर 4 से बिलोंग होता है। जब 4 का नंबर 2020 से रूल होने वाला है राहु के साथ, 4 के साथ, तो इस साल लगता है कि पूरे वर्ल्ड या फिर पूरे इंडिया की इकोनॉमी कहीं ना कहीं स्लो डाउन हो सकती है। बट स्लो डाउन के साथ साथ राहु का कैरेक्टर क्या है? सडन अप और सडन डाउन, यानी कि एकाएक चढ़ना, एकाएक उतर जाना। तो देखेंगे इंडिया की या वर्ल्ड की ओवरऑल इकोनॉमी के हम सभी बात करें तो बहुत अप डाउन्स देखने को मिलेंगे 2020 में, यानी कि एकाएक इकोनॉमी ऊपर जाएगी और एकाएक डाउन चली जाएगी। सेंसेक्स की तरह, जैसे कि सेंसेक्स राइज करता है और फिर एकाएक गिर जाता है। तो ओवरऑल बात करें तो इसमें शार्प अप और शार्प डाउन देखने को रेगुलरली आपको मिलता रहेगा। अगर आपकी बात करें यानी कि 2020 नंबर 4 के जो राहु का साल है उसके बारे में ड्राइवर 1 की बात करते हैं, यानी कि अगर आपका एक नंबर से बिलोंग करते हैं, यानी कि कौन से लोग होते हैं, जैसे कि अगर आप किसी भी महीने के एक तारीख 10, 19 या फिर 28 तारीख को जन्म लिए हैं तो आपका मूलांक जो होता है वो एक होता है। एक नंबर जो है वो सूर्य का नंबर है, राजा का नंबर है। अब एक तरफ आपका सूर्य का नंबर है वो फिक्स है, वो पूरी ज़िंदगी आपका एक रहने वाला है, वो फिक्स है। अब 2020 जो है वो नंबर चार का नंबर है। राजा को साथ किसका मिलेगा? नंबर चार का, राहु का। क्या राजा और राहु मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, इसी से आपको आपकी ज़िंदगी का पता चल जाएगा 2020 में कैसा रहेगा। अब राजा जो है राहु को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करता है, पर सेम टाइम वो उससे लड़ता भी नहीं है, क्योंकि उसको पता है ये गुंडा टाइप का आदमी है, ऐसी ज़रूरत पड़ गई जो कोई नहीं करेगा तो यही करेगा। तो इससे न लड़ाई होती है, न बैर होती है और ना ही इससे बहुत लगाव है, तो कहीं ना कहीं इससे थोड़ा बहुत मेल मिलाप रहता है। अगर आप एक नंबर वाले हैं और 2020 की बात करें तो मान के चलें कि आपको रिवॉर्ड मिलेगा। जी हाँ, 2020 के अंदर आपको रिवॉर्ड मिलेगा, पैसा मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, पर एक बात ध्यान रखिए, एक शर्त का आपको पालन करना पड़ेगा ये मिलने के लिए। शर्त की बात करें तो राहु कहता है राजा दूंगा तो तुझे सब कुछ। राजा क्योंकि आप हैं जो कि एक नंबर है आपका, राहु कहता है दूंगा सब कुछ, पर एक शर्त है, hard work, hard work and hard work. अगर तू हार्ड वर्क करता है तो तुझे सब कुछ देने के लिए वो तैयार है। दूसरी शर्त है राहु की कि अपना गोल स्पेसिफिक रखें आप। पहले ही अभी से आप देख लें कि 2020 के अंदर आपका गोल क्या है और वो भी स्पेसिफिक। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भगवान मुझे करोड़पति बना देना, मेरा बिजनेस चला देना, ये गोल नहीं, स्पेसिफिक यानी कि आप आज एक लाख कमाते हैं तो आप 2020 में कितना चाहते हैं, दो लाख चाहते हैं, डेढ़ लाख चाहते हैं, यानी कि आप अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग जैसा वर्क कर रहे हैं। ये अगर आपका स्पेसिफिक है तो राहु उस गोल के प्रति ईमानदार रहे तो वो पहुंचा देगा वहां पर एक नंबर को, यानी कि राजा को दे देगा, लेकिन आपको मेहनत करना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, बस आपको मेहनत करना पड़ेगा, अन्यथा कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप एक नंबर वाले हैं तो ध्यान रखें, मेहनत करिए, आपको सफलता मिलेगी। 2020 का साल आपके लिए बेहतर हो सकता है। अब इसके साथ साथ कुछ उपाय कर लीजिएगा, जैसे कि अगर आप एक नंबर वाले हैं तो सबसे पहले सूर्य को जल जरूर दीजिएगा इस साल। रेड कलर का धागा आप मौली अपने हाथ में बांध करके रखिए, राइट हैंड में, हो सके तो रेड कलर का टीका लगाइए। लेडी के लिए टीका लगाना मुश्किल होगा, लेकिन रेड कलर का धागा बांध सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ रेड कलर का कपड़े पहन सकती हैं आप। इसके साथ साथ अगर फीमेल हैं तो पर्स रख सकते हैं, या फिर कोई भी चीज़ जो बैंडेड हो गया जैसे कि, या फिर चूड़ियाँ हो गई, रेड रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और सूर्य को जल दें और कुत्ते और कौवे को दूध पिलाते हैं, भीगी हुई रोटी या फिर ब्रेड खिलाते हैं तो राहु जो है वो खुश हो जाएगा। यह राहु का उपाय हो जाएगा आपके लिए। और आप गरीबों की मदद करें, यानी कि खाना खिलाएं, कपड़ों के रूप में मदद कर दें, भोजन करा दें, किसी भी रूप में अगर मदद कर देते हैं और नंबर एक है आपका, तो ये साल आपके लिए बेहतर हो सकता है, आपको खुशी दे सकता है, आपको सफलता दे सकता है। बस इस शर्त का पालन करना होगा, हार्ड वर्क, स्पेसिफिक गोल और इसके साथ साथ आपको दान करना जरूरी होगा। तो 2020 में आपको राहु के साल को ध्यान रखना होगा। जिनका एक नंबर होगा उनके लिए कैसा रहेगा ये साल। अब बात करेंगे हम अगले वीडियो में दो नंबर जिनका, यानी कि जिनका Moolank-2 है उनके बारे में 2020 उनके लिए कैसा रहेगा। एक वालों के लिए तो हमने बता दिया, अब दो वालों के लिए जानिएगा अगले वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ ऐसी ही नई वीडियो के लिए। नई वीडियो हम आप सभी के लिए लेकर के आते रहेंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।